सुप्रभात, नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रीति। आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। आज से दिल्ली में बीजेपी की दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक, विधानसभा चुनाव के लिए रणनीति होगी तय। 11 जनवरी को कांग्रेस भी करेगी रणनीति पर चर्चा। अखिलेश यादव के पक्ष में आए 200 से ज्यादा विधायक, हलफनामे पर किए हस्ताक्षर, दोनों खेमों को सोमवार तक चुनाव आयोग में देना है जवाब। दागी उम्मीदवारों के चुनाव लड़ने पर संविधान पीठ में होगी सुनवाई, सुप्रीम कोर्ट ने माना स्पष्ट होनी चाहिए स्थिति, अगले चुनाव से पहले आ जाएगा फैसला। राष्ट्रपति ने जताई अस्थायी मंदी की संभावना, सरकार को गरीबों का खास ख्याल रखने की नसीहत, नोटबंदी पर पहला सार्वजनिक बयान। किशनगंगा और रातले परियोजना को लेकर विश्व बैंक अधिकारियों के साथ बैठक, भारत की पाकिस्तान के साथ समझौते में जल्दबाजी नहीं करने की सलाह, कहा निष्पक्ष विशेषज्ञ की नियुक्ति और द्विपक्षीय तंत्र से ही सुलझ सकता है मामला। बीजेपी की आज से राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक दिल्ली में शुरू हो रही है। ये बैठक दो दिन तक चलेगी। इस बैठक में बीजेपी का पूरा ध्यान विधानसभा चुनाव में पार्टी के एजेंडे पर रहेगा। बीजेपी के लिए वैसे तो पांचों राज्यों के विधानसभा चुनाव जीतना महत्वपूर्ण है, लेकिन पार्टी उत्तर प्रदेश चुनाव को देखते हुए अपनी रणनीति तय करेगी। बैठक से पहले अमित शाह की अध्यक्षता में पदाधिकारियों और प्रदेश अध्यक्षों की बैठक होगी। इसमें राष्ट्रीय कार्यकारिणी के एजेंडे को अंतिम रूप दिया जाएगा। कार्यकारिणी का उद्घाटन अमित शाह के भाषण से होगा, जबकि अगले दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समापन भाषण देंगे। अमित शाह अपने भाषण में काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ उठाए गए मोदी सरकार के नोटबंदी के कदम की सराहना करते हुए विपक्षी पार्टियों के इस मामले में रवैये की आलोचना कर सकते हैं। कार्यकारिणी में राजनीतिक और आर्थिक दो प्रस्ताव पारित किए जाने की उम्मीद है। आर्थिक प्रस्ताव में काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ मोदी सरकार के फैसले को लेकर प्रस्ताव पारित हो सकता है, जिसमें नोटबंदी का जिक्र होगा। वहीं कांग्रेस ने पांचों राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव में नोटबंदी को मुख्य मुद्दा बनाने के मकसद से 11 जनवरी को राष्ट्रीय सम्मेलन बुलाया है। मोदी सरकार की गरीब विरोधी नीतियों के खिलाफ एक दिन का ये सम्मेलन दिल्ली के तालकटोरा इंडोर स्टेडियम में होगा। इस सम्मेलन में पार्टी के सभी बड़े नेताओं को बुलाया गया है। इसमें कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारी और प्रदेश कांग्रेस कमेटी प्रमुखों के अलावा पार्टी सांसद और राज्यों से विधायक भी शामिल होंगे। इस सम्मेलन को कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी संबोधित करेंगे। नोटबंदी पर मोदी सरकार के खिलाफ लड़ाई में राहुल गांधी सबसे आगे रहे हैं और वो कई विपक्षी दलों को भी साथ लाए हैं।
समाजवादी पार्टी में अखिलेश और मुलायम गुट में दूरियाँ कम होती नहीं दिख रही हैं। चुनाव आयोग की ओर से नोटिस के बाद अखिलेश यादव खेमा विधायकों और सांसदों के समर्थन में हलफनामा जुटाने में लग गए हैं। लखनऊ में कल हुई बैठक में करीब 200 विधायकों ने मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के पक्ष में हलफनामा दिया।
चुनाव आयोग के नोटिस के बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव पार्टी नेताओं को अपने पक्ष में लामबंद करने में जुट गए हैं। उन्होंने लखनऊ में अपने आवास पर पार्टी विधायकों और नेताओं के साथ बैठक की। विधायकों, सांसदों और नेताओं से अखिलेश के समर्थन में शपथ पत्र लेने का काम शुरू हो गया। करीब 200 विधायक खुलकर अखिलेश के साथ आ गए हैं।
निर्वाचन आयोग जो तय करेगा वो ठीक है। अभी हम लोग, हमारा चुनाव निशान भी अखिलेश यादव है, हमारा चेहरा भी अखिलेश यादव है।
मीटिंग में दिशा निर्देश, राय मशवरा और जो भी चुनाव को लेकर है रणनीति वो तय कर दी जाएगी।
मुलायम जी और शिवपाल जी तो दिल्ली पहुँच गए।
वो कहीं भी जा सकते हैं, वो हमारे नेता हैं।
बीजेपी का दावा है कि उसे समाजवादी पार्टी में जारी विवाद का चुनाव में फायदा मिलेगा, तो वहीं कांग्रेस ने किसी दल के साथ गठबंधन की अटकलों को खारिज किया है।
कौन लोग किससे बात करेंगे किस और किससे और वो लोग किससे बात करेंगे, तो करनी तो चाहिए, तो ऐसी कोई बात हमारे यहाँ नहीं हुई है।
इनके झगड़े से उत्तर प्रदेश की जनता को निजात मिलने वाला है 11 मार्च को, और भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से ये चाहती है कि ये कुशासन, भ्रष्टाचार और गुंडाराज से मुक्ति मिले।
इस बीच अखिलेश यादव ने देवरिया, कुशीनगर, आजमगढ़ और मिर्जापुर जिले के पूर्व पार्टी अध्यक्षों को बहाल कर दिया है और उन्हें पार्टी को मजबूत करने को कहा है। इन सभी जिला अध्यक्षों को शिवपाल सिंह यादव ने प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद हटा दिया था।
नेताओं को ये भी नहीं पता कि पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है। साथ ही पार्टी का नाम समाजवादी पार्टी चुनाव में वैलिड रहेगा या नहीं, ये भी नहीं मालूम। और ये सब तब जब चुनाव की अधिसूचना जारी होने में सिर्फ पाँच दिन बाकी हैं। लखनऊ से कैमरामैन शिव कुमार के साथ कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
इधर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव पार्टी में जारी विवाद के बीच गुरुवार को फिर दिल्ली पहुँचे। उन्होंने अशोक रोड स्थित आवास पर एक बैठक की। इसमें शिवपाल यादव, अमर सिंह और जयप्रदा भी मौजूद थी। माना जा रहा है कि इसमें पार्टी और चुनाव चिन्ह पर दावेदारी को लेकर चर्चा की गई। इससे पहले उन्होंने सोमवार को दिल्ली में ही निर्वाचन आयोग के सामने पार्टी और चुनाव चिन्ह साइकिल पर दावा पेश किया था। चुनाव चिन्ह को लेकर समाजवादी पार्टी के दोनों ही गुटों को 9 जनवरी तक चुनाव आयोग को हलफनामा देना है। इसमें दोनों गुट अपने समर्थक नेताओं की सूची और शपथ पत्र सौंपेंगे। हालाँकि पार्टी के कुछ नेता दोनों गुटों में सुलह कराने में जुटे हैं।
समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान, मुख्यमंत्री अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव के बीच सुलह की कोशिश में जुटे हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री से कल फिर मुलाकात की। उनका कहना है कि कुछ लोगों के चलते पार्टी में विवाद और नुकसान हुआ है। साथ ही आजम खान ने पार्टी विवाद सुलझने की उम्मीद भी जताई है।
मेरे साथ हैं समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान। आज मीटिंग हुई सीएम के घर पर। हमें पता चला है कि 200 से ज़्यादा एमएलएज ने अपना सपोर्ट उन्हें दिया है। क्या हुआ उस मीटिंग में?
मामला सिर्फ सपोर्ट होने नहीं होने का नहीं है, मामला सिर्फ इतना है और विवाद बस इतना है, परेशानी इतनी है कि ये मुलायम सिंह जी का और अखिलेश जी का जो विवाद है या थोड़ा सा दूरी है, वो राजनीतिक दूरी है, पारिवारिक दूरी है, इसे इस तरह दूर होना चाहिए कि लोगों को उसका एहसास हो।
चीफ मिनिस्टर की देखिए तीन डिमांड है कि अमर सिंह को पार्टी से निकाला जाए, शिवपाल यादव का नॉन इंटरफेरेंस और टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में एकाधिकार। क्या मुलायम सिंह यादव इस बात को मानेंगे?
कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा बातें मानी जाएं। वैसे इनमें से बहुत सी बातों के लिए नेताजी तैयार हैं।
अगर पार्टी बढ़ जाती है, नया सिंबल मिलता है, तो आप लोग इलेक्शन लड़ पाएंगे इतनी जल्दी?
अगर हम लोग हम लोग क्यों? इलेक्शन तो जो पार्टी का एक कैंडिडेट होता है वो भी लड़ता है, यहाँ तो मेजॉरिटी की सरकार है।
लखनऊ से कैमरामैन शिव कुमार के साथ कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
चुनाव तारीखों के ऐलान के अगले ही दिन बीएसपी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए 100 उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी। पार्टी की ओर से जारी बयान में कहा गया कि बाकी उम्मीदवारों के नाम का ऐलान भी जल्द कर दिया जाएगा। बीएसपी ने पहली सूची में जारी 100 में से 36 सीटों पर मुस्लिम जबकि 17 पर अनुसूचित जाति के प्रत्याशी उतारे हैं। पार्टी प्रमुख मायावती ने मंगलवार को ही कहा था कि बीएसपी के सभी 403 सीटों पर प्रत्याशी तय हो गए हैं। मायावती ने बीएसपी पर जातिवादी पार्टी के आरोप को भी खारिज किया था। उत्तर प्रदेश में सात चरणों में चुनाव होने हैं और 11 फरवरी को पहले दौर की वोटिंग होगी। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव से पहले आम बजट पेश करने के मसले पर कांग्रेस समेत आठ विपक्षी दलों ने चुनाव आयोग से दखल की मांग की है। विपक्षी दलों का कहना है कि बजट में लोक लुभावन घोषणाओं से बीजेपी फायदा उठाना चाहती है, जो आचार संहिता का उल्लंघन होगा। शिवसेना ने भी बजट की तारीख आगे बढ़ाने की मांग की है। सरकार ने कहा कि बजट एक फरवरी को ही पेश होगा। पीटीआई के मुताबिक बजट सत्र का दूसरा हिस्सा 9 मार्च से 13 अप्रैल के बीच हो सकता है।
चुनाव से पहले बजट पेश करने के केंद्र सरकार के फैसले का विरोध तेज हो गया है। गुरुवार को कांग्रेस समेत आठ विपक्षी दलों के नेताओं ने चुनाव आयोग से मुलाकात की। इन दलों ने कहा कि आयोग 8 मार्च के बाद बजट पेश करने का आदेश दे। 8 मार्च को उत्तर प्रदेश समेत पाँच राज्यों में मतदान पूरा हो जाएगा।
अगर सत्ताधारी पार्टी, चाहे वो राज्य सरकार की हो या नेशनल लेवल की हो, अगर वो बजट में कई कंसेशन देंगे तो उससे रूलिंग पार्टी को लाभ होता है और जो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, इलेक्शन के खिलाफ है और लोकतंत्र के खिलाफ है।
For the budget may have some uh, uh, popular schemes which will have an impact uh, uh, among the voters. So in, to, in order to ensure a fair and free election, uh, we uh, requested the uh, intervention of the Election Commission.
विपक्षी दलों के साथ एनडीए के घटक दल शिवसेना ने भी बजट की तारीख बदलने की मांग की है।
जो घोषणाएँ होती है बजट में वो हमेशा पॉलिटिकल घोषणा होती है, उसको तो सब लोग विरोध करेंगे और फिर एक बार सदन नहीं चलेगा, हंगामा होगा, तो सरकार को इस बारे में सोचना चाहिए।
सरकार का कहना है कि बजट पेश करने की तारीख का फैसला चुनावों के ऐलान से पहले ही हो गया था, इसलिए बजट तय समय पर ही पेश होगा।
चुनाव आयोग की तिथियों के घोषित होने से पहले जो सीसीपीए है राजनाथ जी की अध्यक्षता में, उसने निर्णय बजट सेशन की तिथियों के बारे में कर दिया था। इसलिए जो है हमें लगता है कि जो लोग इस तरह का विरोध कर रहे हैं उनके पास मुद्दे नहीं हैं।
16 विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति से भी दखल की मांग की है। चुनाव आयोग ने इस मुद्दे पर गौर करने का भरोसा दिलाया है। 2012 में हुए विधानसभा चुनावों के दौरान भी यही स्थिति बनी थी। तत्कालीन यूपीए सरकार ने 28 फरवरी को पेश होने वाले बजट को चुनावों तक टालते हुए इसे 12 मार्च को पेश किया था। प्रणव गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव के पहले कांग्रेस को पूर्व सैनिकों का साथ मिला है। एक साल से जंतर मंतर पर धरना देने वाले retire major general Satbir Singh ने चुनाव में कांग्रेस के समर्थन का ऐलान किया। वहीं कांग्रेस ने पूर्व सैनिकों की मांगों को चुनाव घोषणा पत्र में शामिल करने की बात कही है।
कांग्रेस को ओआरओपी के मुद्दे पर आंदोलन कर रहे retire major general Satbir Singh का साथ मिला है। पंजाब, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस नेताओं की मौजूदगी में उन्होंने चुनाव में पूर्व सैनिकों के समर्थन का भरोसा जताया।
रिवाड़ी में वायदा किया, एश्योरेंस दी कि हम अगर हमारी सरकार 2004 में आ जाती तो आज वन रैंक वन पेंशन का सवाल ही ना उठता। ये बोला था आज के प्रधान सेवक जी ने।
इस मौके पर उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्रियों ने पूर्व सैनिकों के लिए किए कामों की जानकारी दी। पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष अमरिंदर सिंह ने कहा कि विधानसभा चुनाव में पूर्व सैनिकों की 21 मांगों को पार्टी के घोषणा पत्र में शामिल किया जाएगा।
There are 21 issues which we are putting in our manifesto for ex-servicemen.
I'll just read them through. War Jagirs are there, improvement of Sainik rest houses, non-payment of cash incentives, honoring gallantry award winners and ex-servicemen.
Amarinder Singh ने नवजोत सिंह सिद्धू के कांग्रेस में शामिल होने के बारे में भी जवाब दिया।
वो नवजोत जी आ रहे हैं, उनकी आज वाइफ का भी बयान आया है अखबारों में कि he is joining us in the next couple of days and he will be fighting Amritsar East.
बुधवार को चुनाव आयोग ने पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव का ऐलान किया था। इसके बाद सभी पार्टियाँ अपनी रणनीति बनाने में जुट गई हैं। Vishal Dahiya, Rajya Sabha TV.
Supreme court दागी उम्मीदवारों को चुनाव लड़ने से रोकने के मामले में तेजी से सुनवाई करेगा। इसके लिए जल्द ही संविधान पीठ का गठन होगा और अगले चुनाव से पहले फैसला आने की संभावना है। पीठ इन सवालों पर सुनवाई करेगी कि गंभीर अपराधों में जिन पर आरोप तय हो गए हैं उन्हें चुनाव लड़ने दिया जाए या नहीं। वहीं ट्रायल के किस स्तर पर जनप्रतिनिधि की सदस्यता खत्म की जा सकती है। याचिकाकर्ता अश्विनी कुमार उपाध्याय ने जल्द सुनवाई की मांग की थी। मौजूदा कानून के मुताबिक अगर किसी को गंभीर अपराध में सजा होती है तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता और जनप्रतिनिधियों की सदस्यता खत्म हो जाती है। पंजाब में चुनाव आचार संहिता लगते ही पुलिस ने कानून व्यवस्था कड़ी कर दी है। पुलिस ने फाजिल्का जेल में बंद शराब कारोबारी से मिलने पहुँचे 24 लोगों को पकड़ लिया। साथ ही जेल अधीक्षक को भी गिरफ्तार कर लिया है।
पंजाब के फजिल्का की जेल में जेल प्रशासन की मिलीभगत के चलते 24 आदमी बुधवार रात भीम टैंक कांड के आरोपी शिवलाल डोडा और अमित डोडा से मिलने गए थे। पुलिस को मिली शिकायत के बाद छापा मारकर जेल अधीक्षक ने 25 लोगों को गिरफ्तार किया है। इसमें कई शिरोमणि अकाली दल से जुड़े हुए हैं।
ਇੱਥੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਆਥੋਰਾਈਜ਼ਡ ਪਰਸਨ ਆਏ ਨੇ ਜੀ ਤੇ ਉਹ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਚੈਕਿੰਗ ਕਰਨ ਤੇ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ 24 ਬੰਦੇ ਅਨਆਥੋਰਾਈਜ਼ਡਲੀ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਸੀ। ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਪੂਰੀ ਜਦੋਂ ਹੋ ਗਈ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ।
पुलिस के मुताबिक आरोपियों से पूछताछ की जा रही है। साथ ही सात लग्जरी गाड़ियाँ भी बरामद की गई हैं। इन्हीं में सवार होकर ये लोग जेल आए थे।
ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਲੈਟਰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਉੱਤੇ ਬਣਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਐਫ ਆਰ ਲੌਜ ਕਰਕੇ ਜੋ ਸਾਡਾ ਫੈਸਲਾ ਬਣਦਾ ਉਸ 'ਚ ਸਾਰੇ ਅਰੈਸਟ ਕਰਕੇ ਜੋ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਂਗੇ।
पुलिस का कहना है कि चुनाव आयोग के निर्देश पर यह पूरी कार्रवाई की गई है। अमृतसर जेल में भी इसी तरह की छापेमारी की गई है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
खबरें जारी हैं, लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
गीत संगीत से है जिनकी पहचान। बड़े बड़े कलाकारों के साथ मिला जिन्हें आशीर्वाद रूपी संगत का मौका।
संगीत के ये लोग महर्षि लोग हैं, मेरे पिताजी हैं, ये पंडित जी, जसराज जी, शिव जी, पंडित हरिप्रसाद जी, ये लोग ये लोग ये कैसे इस तरह से यहाँ आए, मैं उसको काफ़ी करीब से जानने की कोशिश करता हूँ।
मिलिए शख्सियत में पंडित रामकुमार मिश्र से शनिवार रात साढ़े दस बजे और रविवार शाम साढ़े चार बजे सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने कहा है कि नोटबंदी से अर्थव्यवस्था में कुछ समय तक सुस्ती आएगी। हालाँकि उन्होंने माना कि इससे काले धन और भ्रष्टाचार से लड़ने में मदद मिलेगी। राष्ट्रपति ने राज्यपालों और उपराज्यपालों को नए साल के मौके पर संबोधित करते हुए ये बात कही। नोटबंदी पर राष्ट्रपति का ये पहला बयान है। उन्होंने गरीबों की दिक्कतें दूर करने की नसीहत भी दी। राष्ट्रपति ने कहा कि गरीब अब और इंतजार करने के मूड में नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने आधार कार्ड की अनिवार्यता के खिलाफ दाखिल याचिका पर जल्द सुनवाई से इनकार कर दिया है। हालाँकि मुख्य न्यायाधीश जे एस खेहर की अगुवाई वाली पीठ का कहना है कि इस योजना के तहत निजी एजेंसियों के जरिए जानकारियों को इकट्ठा करना सही नहीं है। कोर्ट ने कहा कि निजी एजेंसियों से बायोमेट्रिक डेटा जमा करना अच्छा विचार नहीं है। याचिकाकर्ता ने संवैधानिक पीठ के सामने लंबित याचिका पर जल्द सुनवाई की मांग की थी। याचिका में कहा गया है कि आधार कार्ड के जरिए सरकार लोगों की गतिविधियों पर नजर रख रही है तो निजता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन है। इससे पहले अक्टूबर 2015 में संवैधानिक पीठ ने आधार कार्ड को स्वैच्छिक रूप से मनरेगा, पीएफ, पेंशन और जनधन योजना के साथ लिंक करने की इजाजत दे दी थी। नोटबंदी और टीएमसी सांसद सुदीप बंदोपाध्याय की गिरफ्तारी के मुद्दे पर टीएमसी ने कल लगातार तीसरे दिन कोलकाता से लेकर दिल्ली तक विरोध प्रदर्शन किया। टीएमसी ने केंद्र सरकार पर सीबीआई के दुरुपयोग का आरोप लगाया है। इस बीच पश्चिम बंगाल बीजेपी के नेताओं ने कार्यकर्ताओं पर हमले के मामले में गृहमंत्री से मुलाकात भी की।
तृणमूल कांग्रेस के नेता कोलकाता से लेकर दिल्ली तक केंद्र सरकार के खिलाफ तीखा विरोध कर रहे हैं। टीएमसी के लोकसभा और राज्यसभा के ज्यादातर सांसद साउथ ब्लॉक स्थित पीएमओ कार्यालय पहुँच गए और केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। कलकत्ता में भी इसी तरह का प्रदर्शन देखने को मिला।
Against Prime Minister Narendra Modi's demonetization and not political vendetta against Trinamool Congress people. So we are protesting and such protest will go on.
It is told by Supreme Court that CBI is a case parrot, speaks for his master. Now master is Narendra Modi, CBI is working for him.
TMC ने अपने सांसद सुदीप बंदोपाध्याय की गिरफ्तारी के मामले में सीबीआई पर भी केंद्र सरकार के इशारे पर काम करने का आरोप लगाया है। बंदोपाध्याय की गिरफ्तारी के बाद कलकत्ता में बीजेपी के दफ्तरों और कार्यालयों पर हमले किए गए। इसी मुद्दे पर बंगाल इकाई के बीजेपी नेताओं ने गुरुवार को गृहमंत्री राजनाथ सिंह से भी मुलाकात की।
सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर सीबीआई जाँच कर रही है, पर मुझे समझ में नहीं आता कि ममता जी बीजेपी कार्यालय में कार्यकर्ताओं को क्यों भेज रही तृणमूल के?
दरअसल चिटफंड रोज वैली घोटाले में शनिवार को पहले टीएमसी के सांसद तापस पाल और बाद में मंगलवार को सांसद सुदीप बंदोपाध्याय को गिरफ्तार किया गया था। आरोपी सांसदों पर शिकंजा कसने के बाद से ही टीएमसी सड़कों पर उतर आई। Panchanan Mishra, Rajya Sabha TV.
Bhagirathi eco sensitive zone के मास्टर प्लान को मंजूरी नहीं मिलने पर केंद्र और उत्तराखंड सरकार आमने सामने है। मुख्यमंत्री हरीश रावत ने आरोप लगाया है कि केंद्र राज्य के विकास में रोड़े अटका रहा है। बीजेपी ने कहा कि चुनाव से पहले कांग्रेस सरकार ध्यान भटकाने की कोशिश में है।
उत्तराखंड के भागीरथी मास्टर प्लान को केंद्र की मंजूरी नहीं मिलने का विरोध तेज हो गया है। मुख्यमंत्री हरीश रावत ने गुरुवार को जंतर मंतर पर प्रदर्शन किया और राज्य के विकास में बाधा डालने का आरोप लगाया।
हमारे जोनल मास्टर प्लान को रत्ती का टुकड़ा बता करके उसको रिजेक्ट कर दिया। उनके रिजेक्शन का अर्थ है कि भागीरथी नदी घाट क्षेत्र में कोई भी विकास का काम नहीं।
उत्तराखंड कांग्रेस ने केंद्र के सामने नौ सूत्रीय मांग भी रखी है।
हमारी जो ग्रीन बोनस की बात है, नमामि गंगे में जो हमने प्रस्ताव भेजे हैं, उसके अलावा हमारा इंडस्ट्रियल पैकेज खत्म कर दिया गया। इस तरह के नौ मांगों को लेकर के केंद्र सरकार का ध्यान आकृष्ट करने के लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं।
बीजेपी का आरोप है कि राज्य सरकार असफलताओं से ध्यान हटाने के लिए चुनाव के वक्त ये मुद्दा उठा रही है। पार्टी ने कहा कि यूपीए सरकार के दौरान ही भागीरथी के आसपास के इलाके को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया था। राज्य सरकार ने पिछले दिनों ये मास्टर प्लान सौंपा था। इसमें 10 छोटी पन बिजली परियोजनाएँ लगाने की बात थी। केंद्र का कहना है कि मास्टर प्लान अधिसूचना के मुताबिक तैयार नहीं हुआ है। जल, जंगल और जमीन की रक्षा के नाम पर उत्तराखंड सरकार ने एक तीर से दो निशाना साधा है। एक तरफ तो इस पर्वतीय राज्य के साथ सौतेला व्यवहार करने का केंद्र सरकार पर आरोप है, तो दूसरी तरफ इस चुनावी वर्ष में प्रदेश कांग्रेस कमेटी की एकजुटता का मुजाहरा भी। कैमरामैन सुदीप्तो दास के साथ मोहम्मद फातेह टीपू, Rajya Sabha TV, दिल्ली।
भारत ने साफ किया है कि पाकिस्तान के साथ किशनगंगा और रातले परियोजना के मसले को द्विपक्षीय तंत्र या फिर निष्पक्ष विशेषज्ञ की नियुक्ति से हल किया जा सकता है। गुरुवार को विश्व बैंक के प्रतिनिधि के साथ बातचीत के दौरान भारतीय अधिकारियों ने यह बात कही। अधिकारियों ने यह भी कहा कि विश्व बैंक के दोनों देशों के बीच मतभेद दूर करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। दरअसल पाकिस्तान को तकनीकी तौर पर इन परियोजनाओं को लेकर आपत्ति है, जिन्हें भारत खारिज करता रहा है। भारत पहले ही यह साफ कर चुका है कि वो अपने अंतर्राष्ट्रीय दायित्वों को लेकर पूरी तरह सचेत है। मसले को हल करने के लिए विश्व बैंक ने पाकिस्तान की मांग पर कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन स्थापित करने का फैसला किया था। साथ ही वो भारत की मांग पर निष्पक्ष विशेषज्ञ की नियुक्ति पर भी सहमति जता चुका है। लेकिन आर्बिट्रेशन पर भारत की नाराजगी के चलते दोनों प्रक्रियाओं को अस्थायी तौर पर रोक दिया गया है।
पाकिस्तान ने गुरुवार को 218 भारतीय मछुआरों को रिहा किया है। हालाँकि इनमें से एक मछुआरे की रिहाई से पहले ही कराची जेल में दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। गुजरात मछुआरा संघ के मुताबिक सैंतीस साल का जीवा भगवान आज रिहा होने वाले 219 मछुआरों की सूची में शामिल था। जीवा गुजरात के गिर सोमनाथ जिले के खान गांव का रहने वाला था। मछुआरा संघ ने भी जीवा की मौत की पुष्टि कर दी है। पाकिस्तान के गृह मंत्रालय ने सद्भावना के तौर पर इन मछुआरों को रिहा करने का आदेश दिया था। बीते 10 दिन में पाकिस्तान की ओर से चार सौ उनतालीस मछुआरों को रिहा किया गया है। इससे पहले 25 दिसंबर को 220 मछुआरे रिहा किए गए थे। इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से भ्रष्टाचार के मामले में गुरुवार को एक बार फिर पूछताछ की गई। खबरों के मुताबिक यरूशलेम में नेतन्याहू के आवास पर यह पूछताछ की गई। नेतन्याहू पर बड़े कारोबारियों से लाखों डॉलर बतौर उपहार लेने का आरोप है। हालाँकि इजरायल के प्रधानमंत्री ने आरोपों को खारिज किया है। इसी हफ्ते के भीतर नेतन्याहू से इस मामले में दूसरी बार पूछताछ की गई है। इससे पहले सोमवार को भी उनसे घंटों पूछताछ की गई थी। तुर्की के इजमीर शहर में कोर्ट के पास हुए बम धमाके में चार लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में एक पुलिसकर्मी और एक आम आदमी शामिल है। खबरों के मुताबिक पुलिस ने दो हमलावरों को ढेर कर दिया है, जबकि तीसरे हमलावर की तलाश जारी है। कुछ संदिग्ध लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है, जिनमें चीन के शिंजियांग प्रांत से आए उइगर समुदाय के हैं। तुर्की की समाचार एजेंसी के मुताबिक इन लोगों का पिछले हफ्ते हुए इस्तांबुल के नाइट क्लब में हुए हमले से संबंध है। इराक की राजधानी बगदाद में हुए सिलसिलेवार बम धमाकों में 27 लोगों की मौत हो गई। इनमें से एक धमाका रात के समय कारोबारी इलाके बाब अल मुआदम में हुआ, जहां हमलावर ने एक बस स्टैंड पर खुद को उड़ा लिया। वहीं दिन में एक बाजार में हुए हमले में 16 लोगों की मौत हो गई थी। हमले के पीछे आतंकवादी संगठन इस्लामिक स्टेट का हाथ होने का शक जताया जा रहा है। कल देश भर में गुरु गोबिंद सिंह जी की 350वीं जयंती धूमधाम से मनाई गई। इस मौके पर कई जगहों पर विशेष आयोजन किए गए। वहीं गुरु गोबिंद सिंह जी की जन्मस्थली पटना साहिब में प्रकाश उत्सव का भव्य आयोजन किया गया।
सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी की 350वीं जयंती देश भर में धूमधाम से मनाई जा रही है। इस मौके पर देश भर में नगर कीर्तन निकाला गया। गुरुद्वारों में विशेष अरदास और शबद कीर्तन का आयोजन हुआ। जगह जगह पर लंगर लगाए गए। गुरु गोबिंद सिंह की जन्मस्थली पटना साहिब में प्रकाश उत्सव भव्य तरीके से मनाया गया। इसकी तैयारियां कई महीनों से चल रही थी। समारोह में शिरकत करने के लिए देश विदेश से करीब पाँच लाख श्रद्धालु पटना पहुंचे।
यहाँ हुए समागम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी शिरकत की। उन्होंने विशेष डाक टिकट जारी किया और गुरु गोबिंद सिंह जी के दिखाए रास्तों पर चलने की अपील की।
ऊंच नीच का भाव, जातिवाद का जहर, उसके खिलाफ भी लड़ाई लड़के समाज को एकता के सूत्र में बांधना, सबको समानता, इसमें कोई ऊंच नीच का भेद न हो, उसके लिए जीवन पर्यंत अपनों के बीच भी वो आग्रहपूर्वक बातों को मनवाने में अपना जीवन खपाते रहे थे।
उन्होंने इस भव्य जो आयोजन है जो नीतीश कुमार ने किया उसके लिए उनकी बहुत तारीफ की और साथ ही दशमेश पिता की जो शहादत है उसके लिए उन्होंने कहा कि ऐसी शहादत ना कभी किसी ने दी और ना ही शायद कभी कोई दे सकेगा, और क्योंकि उसी शहादत की वजह से, वही सैक्रिफाइस की वजह से आज हमारे देश की जो डाइवर्सिटी है वो जिंदा है।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ने समाज में बदलाव के लिए गुरु गोविंद सिंह जी की कुर्बानी को याद किया।
ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਾਤ ਪਾਤ, ਅਮੀਰੀ ਗਰੀਬੀ ਇਹ ਵੀ ਜੜੋਂ ਪੁੱਟਣ ਦਾ ਆਰੰਭ ਕੀਤਾ।
इस अवसर का लाभ उठाकर हम सर्वंशदानी दशमेश पिता श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के जीवनी, उपदेशों, विचारों और कृत्यों से प्रेरणा लेकर अपने समाज को और बेहतर और खुशहाल बनाएंगे।
गुरु गोबिंद सिंह जी ने सिखों के आदि ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब को पूरा किया। उन्होंने ही खालसा पंथ और पंच प्यारों की स्थापना की। परोपकार, त्याग और शौर्य की मिसाल गुरु गोबिंद सिंह जी का साहित्य में भी लगाव था, जिससे उन्हें संत सिपाही भी कहते हैं। रवलीन कौर अरोड़ा, Rajya Sabha TV, पटना।
नई कहानी आंदोलन से जुड़े और 20वीं सदी के सशक्त लेखक कमलेश्वर की आज जयंती है। उन्हें कहानी, उपन्यास, पत्रकारिता, स्तंभ लेखन, फिल्म पटकथा जैसी विधाओं में महारत हासिल थी। कमलेश्वर प्रसाद सक्सेना का जन्म 6 जनवरी 1932 को उत्तर प्रदेश के मैनपुरी जिले में हुआ था। सामाजिक सरोकारों, आम आदमी की उलझनों और राजनीतिक माहौल को अपनी रचना में उतारने वाले कमलेश्वर की करीब 300 कहानियों और 12 उपन्यास प्रकाशित हुए हैं। कितने पाकिस्तान उपन्यास के लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। सारिका, जागरण और दैनिक भास्कर जैसे पत्र पत्रिकाओं के संपादक भी रहे। पद्म भूषण से सम्मानित कमलेश्वर ने फिल्म और टेलीविजन के लिए लेखन में भी अपना लोहा मनवाया। उन्होंने निन्यानवे फिल्मों और कई धारावाहिकों की पटकथाएं लिखी। इनमें आंधी, मौसम, सारा आकाश, रजनीगंधा, छोटी सी बात जैसी सफल फिल्में शामिल हैं। 27 जनवरी 2007 को कमलेश्वर का निधन हुआ गया। और अब आखिर में हेडलाइंस।
आज से दिल्ली में बीजेपी की दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक, विधानसभा चुनाव के लिए रणनीति होगी तय। 11 जनवरी को कांग्रेस भी करेगी रणनीति पर चर्चा। अखिलेश यादव के पक्ष में आए 200 से ज़्यादा विधायक, हलफनामे पर किए हस्ताक्षर। दोनों खेमों को सोमवार तक चुनाव आयोग में देना है जवाब। दागी उम्मीदवारों के चुनाव लड़ने पर संविधान पीठ में होगी सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट ने माना स्पष्ट होनी चाहिए स्थिति, अगले चुनाव से पहले आ जाएगा फैसला। राष्ट्रपति ने जताई अस्थायी मंदी की संभावना, सरकार को गरीबों का खास ख्याल रखने की नसीहत, नोटबंदी पर पहला सार्वजनिक बयान। किशन गंगा और रातले परियोजनाओं को लेकर विश्व बैंक अधिकारियों के साथ बैठक, भारत की पाकिस्तान के साथ समझौते में जल्दबाजी नहीं करने की सलाह, कहा निष्पक्ष विशेषज्ञ की नियुक्ति और द्विपक्षीय तंत्र से ही सुलझ सकता है मामला। और फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आगे देखिए देश देशांतर। नमस्कार।